insurance कंपनी वगैरह आपको किस तरीके से हैरेसमेंट करेंगे आप ये सोच भी नहीं सकते हो। ये लोग करोड़ों रुपए खर्च करके एक लीगल टीम बिठा के रखते हैं ताकि आपको एकदम Supreme Court तक घिसा जा सके। यही कुछ सेम रवैया central government health scheme CGHS ये स्कीम में भी आपको देखने को मिलता है और यही हुआ है शिवकांत साहू जी के साथ। तो हुआ क्या था ये सुनिए, पर उससे पहले जो देश में 50 करोड़ रुपए खर्च किया जाता है इलेक्शन के वक्त, पूरे विश्व के नंबर वन में हम लोग आते हैं इलेक्शन में खर्च करने के मामले में, और वही देश के प्यारे सिटीजन, प्यारे वोटर के लिए medical बिल के लिए हम लोग इतना सा खर्च नहीं कर सकते, तब हम लोगों को Supreme Court तक घिसट करके लेके जाया जाता है। अब क्रिटिसाइज नहीं कर रही हूँ, जस्ट ग्राउंड रियलिटी आपको बोल रही हूँ। बात जब insurance पॉलिसी के ऊपर होता है ना, तो घर में आकर के दो घंटा लगता है ब्रेन वॉश करने में। अब बात जब insurance का पैसा देने में आता है, बात Supreme Court तक पहुंच जाता है। ये एक Supreme Court judgement है, तो केस का नाम है Shivkant versus Union of India, facts of the case. अब centralgovernment जो हेल्थ स्कीम देता है इसको शॉर्ट में बोला जाता है CGHS कार्ड। अब हाल ही में ही centralgovernment CGHS packages का रेट को हाई कर दिए है और रेफरल का जो प्रोसेस था इसको सिंप्लीफाई किए और यहाँ पर कैशलेस ट्रांजैक्शन को इंट्रोड्यूस किए और इसी के साथ ही साथ वीडियो कॉलिंग का फीचर्स को भी यहाँ पर लाया गया है। अब CGHS कार्ड की फैसिलिटी centralgovernment के employees को मिलता है, जो लोग सर्विस में हैं या फिर जो लोग रिटायर्ड हो गए हैं उनको मिलता है। अब हुआ क्या था, एक रिट पिटीशन फाइल किया गया था यहाँ पर। शिवकांत जी CGHS कार्ड होल्डर थे। एक दिन अचानक इनको हॉस्पिटलाइज करना पड़ता है, एडमिट कराया जाता है फोर्टिस एस्कॉर्ट हॉस्पिटल दिल्ली के अंदर। अब जो बीमारी पकड़ में आता है उसको ट्रीट करने के लिए CRTD डिवाइस इंस्टॉल करने के लिए डॉक्टर सजेस्ट करते हैं। अब CRTD डिवाइस इंस्टॉल करने के लिए फोर्टिस हॉस्पिटल में और बाकी के ट्रीटमेंट के लिए इनको मुंबई जसलोक हॉस्पिटल में भेजा जाता है। फोर्टिस हॉस्पिटल में बिल आता है नौ लाख eighty three thousand three hundred and forty three rupees. अब जसलोक हॉस्पिटल में बिल होता है three lakhs ninety eight thousand ninety seven rupees. तो कुल मिला के टोटल हो जाता है thirteen lakhs eighty four thousand four hundred and forty rupees. अब शिवकांत जी रिकवर हो जाने के बाद इनका सारा का सारा जो medical बिल्स वगैरह है CGSH डिपार्टमेंट के पास पेश करते हैं। पहले ये बिल प्रस्तुत करते हैं टेक्निकल कमेटी के पास। Technical committee without any reason सीधे सीधे बोल देते हैं कोई भी पैसा वगैरह आपको नहीं दिया जाएगा और विदाउट एनी रीजन कोई कारण नहीं बताते हुए रिजेक्ट कर देते हैं। अभी ये पहुंच जाते हैं स्टैंडिंग कमेटी के पास। स्टैंडिंग कमेटी भी वही सेम बात बोल देते, रीइंबर्समेंट नहीं हो पाएगा। अभी शिवकांत जी सीधे पहुंच जाते हैं एक और डिपार्टमेंट के पास, secretary ministry of health and family welfare department के पास, और वो लोग भी सीधे सीधे बोल दिए दैट हम लोग इसका रीइंबर्समेंट नहीं करेंगे। और मोस्ट इंटरेस्टिंग बात क्या है पता है, हर एक डिपार्टमेंट कारण नहीं बोल रहा है। और यहीं पे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, हम लोग सिंपल लैंग्वेज में कानूनी ज्ञान आप तक पहुंचाते हैं ताकि आपको लीगल राइट्स के बारे में पता चल सके, आम जनता को जागरूक बनाया जा सके। और आप में से सिर्फ एक परसेंट लोग सब्सक्राइब किए, हंड्रेड परसेंट लोग में से, सो प्लीज़ एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।
हर एक डिपार्टमेंट कारण नहीं बोल रहा है, कौन सा रीजन के तहत इनका जो पैसा है इनको नहीं दिया जा रहा है। अभी यहाँ पर आकर के इनको दो रीजन मिलता है। सबसे पहला दैट जो चीज इम्प्लांट किया गया है, जो डिवाइस किया गया है, that is CRTD, ये डिवाइस इम्प्लांट करने का कोई ज़रूरत भी नहीं है, नंबर वन। नंबर टू, ये बोला गया ये डिवाइस इम्प्लांट करने से पहले हम लोगों का परमिशन लेना बनता था, हम लोगों से कोई भी परमिशन नहीं लिया गया ये डिवाइस इम्प्लांट करने से पहले। ये दो रीज़न बोल करके उनको रिजेक्ट किया गया। अब एक बात बोलिए, परमिशन लेना पड़ेगा, इमरजेंसी आपको व्हाट्सएप करके बोल के आएंगे hi hello I am emergency I am coming, आरती उतरने की थाल सजा करके रखे, ये कैसी बात हुई भाई? इमरजेंसी जहाँ पर हो रहा है परमिशन लेना पड़ेगा। अब उनका लिस्ट देखने बैठे हम, उनके लिस्ट पर कौन सा हॉस्पिटल कहा गया है कौन सा नहीं कहा गया है। इमरजेंसी जब होएगा तब उनको इमीडिएटली भर्ती करना पड़ेगा, है ना। पर रिलेटिव या फिर बेटा बेटी जो चाहे बोल लो, उनका रोल बहुत कम होता है पेशेंट को भर्ती कराने के मामले पर। उनके दिमाग में सिर्फ उनको बचाना ही ये थॉट काम करता है। जब तक परमिशन आएगा, जब तक प्रोसेस वगैरह कंप्लीट होगा, तब तो मतलब डिवाइसेस का परमिशन का कोई ज़रूरत ही नहीं रहेगा, है ना। अब DGCHS के पास जब मैटर पहुंचता है तब अचानक उनके बैंक अकाउंट पर five lakhs eighty four thousand eight hundred and eighty five rupees पहुंच जाता है। हाँ, सिंपैथी दिया गया जी। अब सिंपैथी मिडिल क्लास लोगों को ही दिया जाता है। देखिए, जब तेरह लाख अमाउंट है, आपको कुछ पैसा दिया जा रहा है, तब मन में क्या होगा, अरे ठीक है कुछ भी नहीं तो यही सही है ना, ऐसा मन में फीलिंग्स होता है। अब क्या होता है, अभी शिवकांत जी को पूरा बखूबी पता था that article 14 and 21 right to life के अंदर राइट टू हेल्थ भी आता है। Right to health is a fundamental right, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हमको ये अधिकार देते हैं। इसलिए आर्टिकल 32 के अंदर वो Supreme Court में जाकर के एक रिट पिटीशन फाइल कर देते। अब रिट पिटीशन तुरंत देखते ही Supreme Court ऑर्डर दे दिए इंटरिम रिलीफ के तहत इनको तीन लाख रुपए अभी के अभी दिया जाए। बाकी रहा four lakhs ninety nine thousand five hundred and fifty five rupees, इसके ऊपर Supreme Court में सुनवाई हो रहा था। अब Shivkant ji in person court में हाजिर होकर के बोले, वैसे इन पर्सन मतलब आप खुद अपना केस रिप्रेजेंट कर रहे हो, तो इन पर्सन हाजिर होकर के बोले बहुत सारे रिटायर्ड government ऑफिशियल्स हैं जिनको अनफेयर ट्रीटमेंट दिया गया है स्कीम के अंदर, इसके तहत उनका जान ही चला गया है। अब ऐसा रिकॉर्ड जहां पर है, क्या कोई इंसान एक बार से ज़्यादा दो बार सोच पाएंगे जब उनके साथ कोई ऐसा इमरजेंसी हो रहा है तो? नहीं ना। ये देखिए जनरल एक मतलब ह्यूमन नेचर है। अगर मैं आपको बोलती हूँ दैट कोई मतलब ऑफेंड नहीं है, सिंपल मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ। सपोज अरे उस डॉक्टर ने ना मेरे को ये दवाई दिया था और कोई काम नहीं हुआ था, तो तू एक काम कर, ये डॉक्टर के पास चला जा, ये बहुत अच्छा दवाई देते हैं, वो एकदम भगवान के समान है। वैसे डॉक्टर होते ही भगवान के रूप है ना, तो आप वहाँ पर जाओगे, है ना। इस तरीके से वो अपना कोर्ट में आर्ग्यूमेंट पेश किए और Supreme Court डिटेल में दोनों पक्ष के मैटर को समझे। और जो अपोनेंट पार्टी के एडवोकेट थे ना, वो लोग बोले दैट पूरा का पूरा जो प्रोसेस है वो फॉलो करके ही इनको कहा जा रहा है और जो चीज़ इन्होंने की है वो हमारे लिस्ट के अंदर नहीं है। तो जो हॉस्पिटल यहाँ पर लिस्ट में डाला नहीं गया है उस हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट कराने पर हम लोग क्यों पैसा देंगे? हमारे डॉक्टरों के मुताबिक ये डिवाइस इम्प्लांट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं थी। अभी Supreme Court अपने डिसीजन पर बोले इनके पास एक जेन्युइन कॉज था और कोई भी रेलिवेंट टाइम नहीं था डिसाइड करने के लिए। उस इमरजेंसी कंडीशन पर सर्वाइवल ही उनका प्रायोरिटी था। medical क्लेम को रिजेक्ट करना सिर्फ और सिर्फ एक ग्राउंड पर दैट जो हॉस्पिटल पर ट्रीटमेंट किया गया है वो हॉस्पिटल का नाम Government Order पर मेंशन नहीं था, ये रीजन नहीं हो सकता है। जबकि medical बिल देने का ये ग्राउंड होना चाहिए फैक्टम ऑफ ट्रीटमेंट। जो चीज़ यहाँ पर बोला जा रहा है उस चीज़ के लिए जो ट्रीटमेंट होता है वो सच में वो लिए है। Doctors are well experienced, they are highly qualified to decide कौन सा ट्रीटमेंट इनके लिए लाभजनक होगा उस कंडीशन पर और कौन सा ट्रीटमेंट सही नहीं होगा। तो हमको डॉक्टर्स के ऊपर छोड़ देना चाहिए, वो लोग जो सही समझेंगे वो करेंगे, वो ट्रीटमेंट देंगे। और अगर एक बार ये चीज़ एस्टैब्लिश हो जाता है दैट उनके लिए यही ट्रीटमेंट सही था जो कि साबित हो गया था, तो टेक्निकल ग्राउंड पर आप उनको यहाँ पर रिजेक्ट नहीं कर सकते हो। देख रहे हैं किस तरीके से हैरेसमेंट किया जा रहा है, इस डिपार्टमेंट से उस डिपार्टमेंट, उस डिपार्टमेंट से उस डिपार्टमेंट उनको भगाया जा रहा है। insurance का मतलब क्या? सालों पहले चाइनीज एंड बेबीलोनियन जो आपस में ट्रेड करते थे, एक दूसरे का बहुत सारा लॉस हो जाता था। अब ये लॉस को मैनेजमेंट करने के लिए ये लोग आपस में डिस्कस किए दैट हम लोग कुछ पैसे इकट्ठा कर लेते, जब भी कोई एक इंसान का लॉस हो जाएगा हम लोग वहां से भुगतान कर लेंगे। अब इसको नाम दिया गया था insurance, जो आज तक फॉलो हो रहा है। अगर कार के लिए पैसा इकट्ठा किया जाएगा तो कार insurance, अगर प्रॉपर्टी के लिए इकट्ठा किया जाएगा तो प्रॉपर्टी insurance, और हेल्थ के लिए पैसा इकट्ठा किया जाएगा तो हम लोग बोल देते हैं हेल्थ insurance. अब होता क्या है देखिए, आपके घर में आकर के चाय पानी पी पी करके आपको बोल के जाएंगे दैट ये बेनिफिट आपको मिल जाएगा, आपके गुर्दे फिक्स कर दिया जाएगा, आपके किडनी फिक्स कर दिया जाएगा, सब कुछ बराबर हो जाएगा, कोई भी पैसा खर्च करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगा, बिल्कुल फ्री आपका ट्रीटमेंट वगैरह सब कुछ हो जाएगा। पर असल में क्या होता है, ऐसा कोर्ट तक भगाया जाता है आपका जब medical insurance का पैसा है या फिर हेल्थ स्कीम का पैसा है उसको वापस क्लेम करने में। सो दैट्स इट. उम्मीद करती हूँ आपको इस वीडियो से कुछ वैल्यू मिला है। अगर मिला है एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और medical insurance वालों आपको किस तरीके से हैरेस कर सकते हैं तो ये वीडियो जरूर देखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।